नमस्कार, वल्कम बैक to my another video दोस्तो इस वीडियो का thumbnail देखने के पर आपको पता चल गया होगी इस वीडियो में आपको क्या बताने वाल हो जियाँ दोस्तो अगर आप भी हमारे तरह एक YouTuber हैं और आप अपना वेडियो बनाते हैं, बड आपको सबसे ज्यादा परिसानी है, अपने थामनेल को लेके आपके वीडियो से व्य Will ا inve.Uaaaa क्योंकि इस वीडियो के माधियम से हम आपको बताएं कि बहुत ही आसान तरीके से आप अपना थमनेल विदिन अ मिनिट कैसे बना सकते हैं तो दोस्तों बिना देर करते हुए आईए शुरू करते हैं एक बहुत इंफॉमेटिक वीडियो जो आपको आसान लगेगा जो आपको इंफॉमेशन देगा जो आपको माधित करेगा अपने थमनिल को बनाने के लिए और विदिन अ सेकेंड तो दोस्तों आईए शुरू करते हैं उस एप के बारे में बताने के पहले आपसे एक गुजारिश है कि अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए बैल आइकॉन दबा दीजिए ताकि आपको हमारे वीडियो का नोटिफिकेशन फटाक से मिल जा और यह जो एप है इसको आप प्ले स्टोर से डाउनलूड कर सकते हैं जैसे आप प्ले स्टोर के अंदर जाएगा तो आपको कहीं न कहीं अब हम प्ले स्टोर पे जा रहे हैं और प्ले स्टोर पे जाएंगे इस एप का नाम है थमनिल मेकर एप for YouTube तो वो आपको थमनिल मेकर लिखना पड़ेगा थमनिल के लिखी आजाएगा इस तरह का इंटरफेस आएगा फिर आप इसको जब डाउंडोड करेंगे तो इस तरह का इंटरफेस आजाता है इस तरह के इंटरफेस के माध्यम से इसको आप अपने जीमेल से साइनिंग कर सकते हैं यह छे तरह का यहां पे ब्लॉग देख रहे हैं इस तरह के एड्स भी आते हैं बड़ इससे हवरानी की जौरत नहीं जो चार तरह का ऊपर आप देख रहे हैं अभी तो यह बिसिकली में है और नीचे जो पाचो और छठा है यह कहीं न कहीं इसका खुद का एड्ड है जो इनके दूसरे एप से तो वो एड्ड के बारे में दिया गया है तो यह जो पहला ओप्शन है यह थमनिल मेकर का बिसिकली यही काम करता है और इसके थूँ आप आप बना सकते हैं तो अभी हम देखेंगे कैसे यह बनाते हैं तो अभी हम जो मेकर का उप्शन है उसको क्लिक करेंगे और उसको क्लिक करने तो इस तरह का कुछ interface खुल जाएगा तो इसमें जो नीचे आप 6 page देख रहे हैं 6 अलग-अलग block देख रहे हैं तो इस तरह के blocks आपको मिलेंगे और इस तरह के blocks को आप यूज कर सकते हैं जैसे आप इसके page को आगे बढ़ाएगे तो यहां बहुत सारे thumbnail जिससे आप चाहिए बनाना चाहिए उससे आप से बना सकते हैं तो इस तरह के कुछ pages आपको interface देखने को मिलेगा तो यह कुछ interface है जिस interface को यूज करके आप कहीं न कहीं बना सकते हैं अपना thumbnail तो यह basically इस app का नाम है thumbnail maker अब एक thumbnail हम बनाने जा रहे हैं इस option को हमने choose किया है इसमें दो photo आप लगा सकते हैं तो जैसे हम gallery में जा रहा है जैसे आप को आप क्लिक करें gallery का option आ जाएगा फिर यह gallery में जैसे हम trip to patal code का एक बनाते हैं तो यह वीडियो बनाया था पाताल code गया था यह इसको हम उम्लियो के सारे इसको round कर सकते हैं बहुत असानी से तो यह मेरा photo आ यहांप अपर तो दोस्तों यह patal code का picture हो गया और patal code के picture के साथ मेरा photo मतलब patal code मैं गया था अब यहांपे हम type कर सकते हैं किसी भी तरह का नाप तो हम यहाँ पर टाइप करने वाले हैं TRIP TO PATAL CODE तो टेक्स यहाँ पर हम टाइप कर रहे हैं TRIP TRIP TO2 PATL PATAL KOT CODE तो दोस्तों यह हमने TRIP TO PATAL CODE यह दिया इसको आप उपर नीचे अपने उम्रियों के साहरे से कर सकते हैं बहुत सिंपल है तो इस टेक्स्ट को अगर आप चेंज करना चाहें तो आप इसको चेंज भी कर सकते हैं तो मैं आपको देखाता हूँ इसको कैसे चेंज कर सकते हैं टेक्स्ट उप्शन में जाएगा text option में जाने के बाद, यहां से font आप change कर सकते हैं, तो इस तरह का font आप change कर सकते हैं, और इसको छोटा बड़ा भी कर सकते हैं, इसमें बहुत ज़्यादा कोई परेशानी नहीं है, आपको अंग्लियों के मादेम से, touch screen के मादेम से आप इसको कर सकते हैं, तो यह almost आपका तैया आपका तैयार हो गया है, तो यह almost आपका तैयार हो गया है, चोटे मोटे add आते रहते हैं, अब इसका मुझे हम लोग को, basically screen shot लेना पड़ेगा, या तो फिर आप इसको save भी कर सकते हैं, तो अभी हमने इसका screen shot ले लिया है, screen shot लेने के बाद, फिर हम आगे अपने menu button में, menu button YouTube studio में जा करके हम एक video निकालते हैं, जो trip to patal code का रहेगा, यह मेरा YouTube studio का interface है, जैसके आप देख रहे हैं, अब हम जाएंगे अपना trip to patal code का एक video, जैसे आप ये video देख रहे हैं, यह मेरा trip to patal code है, और इसमें simple से जो automatic में photo जाते हैं, वो है, तो हम इसके अंदर जा करके, इ अपना thumbnail यहाँ पर set हो जाएगा, इसको select option दबाने के बाद, इसको save कर सकते हैं, तो दोस्तों, कितनी आसानी से यह thumbnail बन गया, तो यह thumbnail बन गया, तो यह basically मैं आपको बताना चाहरा था कि thumbnail कैसे बनेगा, तो दोस्तों, उमीद है कि बहुत ही आसानी से आप सीख लिए होगे, कैसे बनाते हैं, यह बहुत ही कमाल का है, इस एप को आप डाउनलोड करें, और इस एप के तो, तो होफ़ली दोस्तों, आसा करते हैं, कि इस इंटरफेस को देने के वाद, इस वीडियो को देने के वाद, आपको इतना तो समझ में आगया होगा, कि YouTube में जो thumbnail बनाते हैं, व और आपको यह वीडियो के मादेम से आपको मालूम चल गया होगा, कितनी आसानी से अच्छा और attractive thumbnail बना सकते हैं, इस एप का description box में मैं link दे दूँगा, आप जा के उसको डाउनलोड कर सकते हैं, तो दोस्तों, होफ़ली आपको यह वीडियो पसंद आया होगा, और आपको यह information काफी अच्छा लगा होगा, अगर आपको यह information अच्छा लगा, तो comment section में comment करके जरूर बताईएगा, और अगर यह वीडियो पसंद आया, तो चैनल को subscribe करते में जाएगा, तो दोस्तों, इस वीडियो में बस इतना ही, नमस्कार